आज मेरे पास है Realme 13 Pro Plus। इस फोन की हाईलाइट है इसका कैमरा। इसमें Realme ने hyper image plus tech use किया है जो कि एआई की हेल्प से ना फोटोज को एनहांस करता है। डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी भी फोन की बढ़िया है, स्पेशली ये जो वेरिएंट है वीगन लेदर बैक के साथ आता है जो मेरे हाथ में है। तो चलो फोन को टेस्ट करते हैं, इसके डिज़ाइन, डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, कैमरा और बैटरी लाइफ के बारे में आपको सब कुछ बता रहा हूँ। सबसे पहले लुक एंड फील की बात करते हैं। सो Realme 13 Pro Plus का डिज़ाइन स्टैंड आउट करता है। मेरा जो वेरिएंट है वो एमराल्ड ग्रीन कलर वेरिएंट है जिसमें वीगन लेदर बैक पैनल आता है। ये वीगन लेदर बैक ना प्रीमियम फील देता है हाथ में एंड फोन को होल्ड करना काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है क्योंकि ना इसकी ग्रिप बहुत बढ़िया बनती है। अगर आप प्लास्टिक या फिर जो ग्लास बैक वाले फ़ोन्स आते हैं ना उनसे कंपैरिजन इसका करोगे तो ये लेदर बैक वाला डिज़ाइन आपको एक डिफरेंट एक्सपीरियंस देता है। बट रियलमी फ़ोन्स में ना यार अब काफ़ी कॉमन हो गया वाला डिज़ाइन। पिछले कई सारे मॉडल्स में ना ये वीगन लेदर बैक दे रहे हैं फ़ोन और बिल्कुल एक ही तरीके से हार्डली एनी चेंजेस। तो इनको ना कुछ चेंज करना चाहिए, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट रखो यार डिज़ाइन को ना, सब फ़ोन एक ही जैसे दिखेंगे तो मतलब कस्टमर्स जो है वो बोर हो जाएंगे। कुछ तो थोड़ा सा डिफरेंट लाओ। बाकी it's all good. Circle camera module आपको यहाँ पे मिल रहा है बैक पे, गोल्डन कलर का चमकदार सा शाइन करता हुआ ये मॉड्यूल है। ये नीचे की तरफ हाइपर इमेज प्लस इंस्क्राइब्ड है। अराउंड 190 ग्राम इसका वेट है, जो लोअर साइड पे I would say eight point four mm इसकी थिकनेस है। सो सिंगल हैंडेड यूजेज में इट्स ग्रेट। 6.7 इंच का एमोलेड पैनल यहाँ पे आपको मिल रहा है फुल एचडी प्लस रिजोल्यूशन के साथ। कर्व डिस्प्ले है, डिस्प्ले का ब्राइटनेस लेवल काफ़ी सही है। पीक ब्राइटनेस है 2000 निट्स की। मैंने इसे यूज़ किया फ़ोन को अराउंड तीन हफ्ते एंड मुझे सही डिस्प्ले लगी है बॉस, नो इश्यूज। बाहर आउटडोर्स में भी जब आप जाओगे ना डायरेक्ट सनलाइट में डिस्प्ले को मतलब फ़ोन को यूज़ करोगे तो भी डिस्प्ले सही से विजिबल रहती है, कंटेंट सही रहता है। नेचुरल और एक्यूरेट कलर्स आपको डिस्प्ले पे मिलेंगे जब आप वीडियोज़ देख रहे होगे, चाहे वीडियोज़ मतलब देख रहे हो आप या फिर गेमिंग कर रहे हो, you like the display. H D R ten support यहाँ पे आपको मिल रहा है, बट ये नेटफ्लिक्स पर काम नहीं करता, ये आप याद रखना। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है और two forty hertz touch sampling rate के साथ ये आता है। डिस्प्ले का जो रिस्पॉन्सिवनेस है वो मुझे टॉप नॉच लगा। स्क्रोलिंग और गेमिंग एंड ओवरऑल नेविगेशन जो है ना वो काफ़ी स्मूथ है इस डिस्प्ले पे। इस फोन का कैमरा सिस्टम को ना काफ़ी हाईलाइट किया गया है एंड इसकी वजह है कि इसमें ना 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सोनी लाइटिया 701 सेंसर आपको मिल रहा है, 50 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप लेंस है with 3x optical zoom and 8 megapixel का अल्ट्रा वाइड लेंस मिल रहा है। मतलब हार्डवेयर यहाँ पे मस्त है। पेरिस्कोप लेंस इस रेंज में आपको मिल रहा है तो it's great to see. Phone बढ़िया फोटोज कैप्चर करता है। आप ये फोटो देखो, अच्छे कलर्स आपको यहाँ पे इमेजेस में दिखेंगे, डिटेल्स भी आपको सॉलिड दिखेंगी। ये फोटो आप देखो, यहाँ पर भी आपको अच्छे कलर्स दिख रहे हैं, डिटेल्स बढ़िया है। डे लाइट में अच्छे फोटोज ले रहा है फोन। OIS यहाँ पे है, दोनों प्राइमरी एंड पेरिस्कोप लेंस में मिल रहा है, which is again great. Telephoto lens भी बढ़िया काम करता है, फोटोज में नॉइज आपको यहाँ पे नहीं दिखेगी, डिटेल्स यहाँ पर इंटैक्ट रहती हैं। हाँ, अल्ट्रा वाइड लेंस जो है ना वो थोड़ा सा अंडरवेलमिंग लगता है कभी कभी, लेकिन अपने पर्पज के लिए बुरा नहीं है, it does the job. So camera यहाँ पे बढ़िया दिया है इन्होंने फोन में। इनफैक्ट इसका यूएसपी लगा मुझे। रियलमी सेज की इन्होंने hyper engine plus tech use किया है यहाँ पे। जब आप फोटो क्लिक करते हो तो ये उसकी क्वालिटी को एनहांस करता है।
मतलब हल्का सा कलर भी करेक्ट करता है। पोस्ट प्रोसेसिंग में मतलब इवन दो एक दो सेकंड का टाइम लेता है बट रिजल्ट बहुत बढ़िया आते हैं, फोटोज़ को नेचुरली रखता है। वैसे जेन ए आई जिसके थ्रू ना आप इमेज वगैरह जनरेट करते हो, कुछ भी प्रॉम्प्ट आपने दे दिया ऐप में और वो इमेज बना देता है। ये जो टेक है ना मतलब आगे जाके हायर मेगापिक्सल कैमराज जो हैं और लार्ज जो बड़े बड़े सेंसर्स होते हैं उनको मुझे लगता है कि रिडंडेंट बना देगा। पोस्ट प्रोसेसिंग से ही मतलब क्लियर और बढ़िया इमेज जनरेट हो जाया करेगी। फ़ोन का सेल्फी कैमरा जो है वो बत्तीस मेगापिक्सल का है और ये भी डिसेंट सेल्फीज क्लिक करता है, लेकिन ए आई ब्यूटिफिकेशन जो है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा अग्रेसिव हो जाता है कभी कभी, जो I would say कि उन लोगों को अच्छा लगेगा जो अपने फोटोज़ को ना ब्यूटीफाई करके इंस्टा पे अपलोड करते हैं, और भाई कौन नहीं करता, सब ये काम करते हैं। गेम वेम खेलते हो फ़ोन पे तो परफॉर्मेंस की बात कर लें तो भाई Snapdragon seven S gen two processor यहाँ पे मिल रहा है आपको फ़ोन में, जो इस प्राइस रेंज के लिए I would say decent chipset है, एफिशिएंट परफॉर्मेंस और बेटर थर्मल मैनेजमेंट यहाँ पे ऑफर करता है। डे टू डे यूजेज में फ़ोन को यूज़ करते हुए कोई दिक्कत नहीं आई मुझे, मैंने मतलब जितना भी टाइम इसको यूज़ किया, मल्टीपल ऐप्स मैंने ट्राई किए इस पर टेस्ट करते हुए, एंड फ़ोन हैंग नहीं हुआ, एक बार भी फ़ोन हैंग नहीं हुआ, फ़ोन सही से चला, ऐप लोड होने में भी कोई डिले मैंने नोटिस नहीं किया। सो सब कुछ यहाँ पे मतलब सही लगा when it comes to daily routine. Gaming performance is just decent I would say. मैंने गेम्स टेस्ट किए इस फ़ोन पे, जैसे बीजीएमआई हुआ, एशफाल्ट हुआ, एपेक्स लेजेंड हुआ, मतलब जैसे गेम, वैसे तो गेम्स जो स्मूथ चले, लेकिन लॉन्गर ड्यूरेशन में ना फ्रेम रेट्स ड्रॉप होते हैं, फ़ोन थोड़ा सा हीट भी होता है। सो इसलिए I would say कि अगर आप प्रो गेमर हो, बहुत ज़्यादा गेम्स खेलते हो फ़ोन पे, तो इसको आप स्किप कर सकते हो। मतलब वैसे नॉर्मल डे टू यूजेज में वैसे फ़ोन बढ़िया है। तीन वेरिएंट्स यहाँ पे आपको मिल रहे हैं, आठ जी बी दो छप्पन जी बी, बारह जी बी दो छप्पन जी बी और बारह जी बी पाँच सौ बारह G B. Realme U I five पर फ़ोन चल रहा है based on Android 14। Software experience smooth है, लेकिन Realme UI में प्री इंस्टॉल ब्लोटवेयर ना थोड़े अनोइंग लग सकते हैं, मतलब आपको, मुझे तो लगे। बैटरी की बात करते हैं, सो 13 प्रो प्लस में बावन सौ एम एच की बैटरी है, जो मॉडरेट यूजेज के साथ यूजली इजीली एक दिन का बैकअप दे देती है आपको। Phone 80 watt fast charge support के साथ आ रहा है, जो बैटरी को 50% तक सिर्फ 20 मिनट में चार्ज कर देता है और फुल चार्ज होने में अराउंड अराउंड 50 मिनट, 50 से बावन मिनट लग जाते हैं। So this is this part is decent. अब बात करते हैं कंक्लूजन की कि ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं। सो Realme 13 Pro Plus देखने में बढ़िया लगता है, डिस्प्ले अच्छी है फ़ोन के, कैमरा इसका यूएसबी है, अच्छे फोटोज आते हैं फ़ोन से। आपको पेरिस्कोप लेंस यहाँ पे मिल जा रहा है इस रेंज में, एंड पोस्ट प्रोसेसिंग फ़ोन की बहुत बढ़िया है कैमरा में। Snapdragon seven S gen two daily routine task के लिए तो बढ़िया है, बट प्रो एंड जो गेमर्स हैं, प्रो गेमर्स जो है वो उनको शायद इंप्रेस नहीं करेगा ये। बाकी डिस्प्ले एंड बैटरी लाइफ में मुझे कोई कमी इस फोन में नहीं दिखी।